So what's up guys, welcome to financial funda. आज की मार्केट की बात करते हैं। मैं यहाँ पे नंबर्स अभी खोल रहा हूँ। अ, अगर हम बात करें सेंसेक्स की तो 2.68% डाउन पे अभी मार्केट क्लोज हुई है। 2.64% NIFTY पे मार्केट यहाँ पे क्लोज हुई है। आप अक्रॉस द बोर्ड जितने भी इंडेक्सेस हैं, चाहे हम, अ, बीएसई मिड कैप की बात करें 2.7% डाउन है, IT, metal सब 2 से 4% के बीच में सारे के सारे जो इंडेक्सेस हैं यहाँ पे डाउन है। एंड ये डाउन क्यों है इसके ऊपर 2 मिनट आज इस वीडियो में लगाना चाहता हूँ। एंड आपको पता होगा मैं यूजुअली ये वाले वीडियोस इस चैनल पे नहीं करता हूँ, क्रिप्टो के चैनल पे I do macro and वो वाले वीडियोस एज वेल एज जो यूएस सेंट्रिक थोड़े ज़्यादा वीडियोस हैं उसका भी अलग क्रिप्टो इकोनॉमी चैनल पे रहता है। But I think this is very important because ये हम में से बहुत सारे लोगों को अफेक्ट करता है। And based on a lot of comments जो मुझे आए हैं कि यूएस में क्या हो रहा है वो हमें क्यों अफेक्ट करेगा, यार मैं क्या टेंशन लूँ, अपना थोड़ी है कुछ लेना देना। उन कमेंट्स को मैं यहाँ पे एड्रेस करना चाहता हूँ, जिसमें से first thing that I want to get on to before हम आगे की बातें करें वो ये है, no matter what happens US की इकोनॉमी में India will take a hit, क्योंकि यूएस की जो इकोनॉमी है वो आज की डेट में यूएस डॉलर जो है बाकी के इकोनॉमीज के आज की डेट में काफ़ी बड़ा एक फाउंडेशनल फैक्टर है, right. There is a lot of globalization, so US की मार्केट को बहुत सारी मार्केट्स भी फॉलो करती हैं, तो वहाँ पे जो भी होगा उसका इफेक्ट हमें बाकी की मार्केट्स पे देखने को मिलेगा ही मिलेगा। तो ये हो जाती है फर्स्ट चीज़, एंड that's why हमारी markets get immediately affected with what news comes out of US. Now अब चलते हैं एग्जैक्टली चल क्या रहा है। तो आपको पता होगा लास्ट वीकेंड मार्केट क्लोज से पहले या रादर यूएस की मार्केट ओपन से पहले there was a CPI number announcement. वो सीपीआई नंबर जो है 8.2% पे एक्सपेक्टेड था, जो कि है इन्वेस्ट और रादर my bad, जो कि है इन्फ्लेशन का नंबर, एंड 8.2% एक्सपेक्टेड की जगह पे वो 8.6% पे यहाँ पे हमें देखने को मिला है। ना वो हमें 8.6% पे देखने को मिला है का क्या मतलब है अब? तो ऐसा है कि इसमें अगर हम एनर्जी सेक्टर की बात करें तो 34% के आसपास का इन्फ्लेशन बन रहा है। Food, travel comes close to 15 से 20%। बट जब हम वो सारी चीज़ों को ध्यान में रखें और नेट नेट की बात करें तो यहाँ पे 8.6% ओवरऑल इन्फ्लेशन देखने को मिला है। अगर हम जनरल लोगों की बात करें तो हम लोगों को, मेरे जैसे लोगों को, आप जैसे लोगों को जो अफेक्ट हो रहा है that is about 15% inflation. And अगर आपकी सैलरी, मेरी सैलरी मिनिमम से मिनिमम 15 से 20% से नहीं बढ़ी है पिछले एक साल में, तो हम लोग एक्चुअली पैसा लूज कर रहे हैं हमारी सेविंग्स पे और हमारी इनकम पे। तो this is one.
एंड ये चीज़ों को ध्यान में रखते हुए ऑफ कोर्स ये नंबर क्योंकि एक्सपेक्टेड से ज़्यादा आया है एंड ये 40 साल में फोर डेकेड्स में यूएस का हाईएस्ट इन्फ्लेशन का नंबर आया है, इसको लेके मार्केट्स ने गलत जो रिस्पॉन्स है, नेगेटिव रिस्पॉन्स यहाँ पे दिया, चाहे वो क्रिप्टो मार्केट हो, चाहे वो यूएस की स्टॉक्स मार्केट हो, चाहे वो आज का इंडियन मार्केट्स का ओपन हो। आज की इंडियन मार्केट्स का ओपन ही खराब हुआ है। Now markets जो हैं वो वीकेंड पे ट्रेड नहीं करती हैं, तो लोगों को ज़्यादा टाइम नहीं मिल पाया यहाँ पे सेल करने का। यहाँ पे रेपो रेट को लेके बहुत सारे लोग डरे हैं, तो जो रेट हाइक्स हैं that is going to be the first thing जिसको लेके सब लोग यहाँ पे कंसर्न हैं। एंड रेट हाइक में क्या होता है, तो इंटरेस्ट रेट जब हाइक किया जाता है तो पैसा बोरो करना to spend becomes more expensive, right. उससे इकोनॉमी के अंदर जो पैसा आना है, जो मार्केट में इन्वेस्टमेंट्स की तरह पैसा आना है, जो बाकी चीज़ों की तरह स्पेकुलेशन वाला पैसा आना है, वो कम होने लगता है। तो वो सर्कुलेशन को कम करने के लिए यहाँ पे इंटरेस्ट रेट बढ़ाए जाते हैं। अगर ऐसा होता है तो दो चीज़ें होती हैं, because market में पैसा कम आएगा, लोग खर्चा कम करेंगे, सेविंग ज़्यादा करने की कोशिश करेंगे, because उनको उनकी जॉब जाने का डर होगा, उनको इन्फ्लेशन बढ़ने का डर होगा। उससे क्या होगा, उससे कंपनीज कम प्रॉफिट बनाएंगी, because companies come profit बनाएंगी, लोगों को जॉब से निकाले जाने की प्रोबेबिलिटी बढ़ जाती है एंड ये एक सर्कल बन जाता है। एंड ये जो कंसर्न है इसको लेके मार्केट्स यहाँ पे डंप करती है। That's one. Number two and number three are war plus supply chain issues. Now war plus supply chain issues जो है वो मार्केट्स को यहाँ पे अफेक्ट करते हैं। तो बहुत सारे लोग किस चीज़ को लेके कंसर्न है गाइस, लोग जो हैं वो कंसर्न है हाई इन्फ्लेशन, हायर अनएम्प्लॉयमेंट। आपने अगर नोटिस किया हो बहुत सारे लोगों को ले ऑफ्स ऑलरेडी स्टार्ट हो चुके हैं। नंबर तीन, जो सप्लाई चेन इश्यूज चल रहे हैं, राइट, ये तीनों चीज़ें इकट्ठी आ रही हैं, इसकी वजह से मार्केट्स पे बहुत ही बुरा इफेक्ट पड़ रहा है एंड लोग बहुत ज़्यादा कंसर्न हैं। तो लोग अभी पसंद करेंगे क्या, risk off assets. And risk off asset at this point could very well be a liquid fund, bank FD, bank में डिपॉजिट्स, राइट, वो उस तरह की चीज़ें लोग मार्केट में पैसा कम डालना प्रेफर करते हैं। पर आपको पता है एक चीज़ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट, वो ये है कि जो इस तरह के फेज़ में इन्वेस्ट कर जाए वो अच्छा करता है। There is a reason कि इस चैनल पे 33% पार्ट is about पैसा कैसे बनाया जाए। जो लोग मार्केट में आते हैं पैसा बनाने के लिए वो थोड़ा सा प्रॉब्लम यहाँ पे फेस करते हैं। जो लोग अपनी इनकम, अपनी जॉब की इनकम, अपनी स्किल से बनाई गई इनकम, अपने बिजनेस से बनाई गई इनकम और उसको सेव करते हैं और सेविंग्स में से फिर कुछ इन्वेस्ट करने के लिए मार्केट में आते हैं ताकि वो इन्वेस्टमेंट्स ग्रो हो सके, वो ना ही सिर्फ इन्फ्लेशन बीट करें बट वो वेल्थ जनरेट कर सकें। They end up doing well, क्योंकि उनका गोल ये नहीं होता कि मुझे कल सुबह पैसा बनाना है, मुझे इस हफ्ते में पैसा बनाना है। उनका गोल थोड़ा सा लॉन्ग टर्म होता है, राइट। तो वो लोग usually they end up doing very very well. आप पास्ट कितने भी मार्केट क्रैशेस देख लो, जिन्होंने मार्केट क्रैश में इन्वेस्ट किया they have done well. Now हम क्या मार्केट बॉटम पे आ गए हैं? I don't think so. I think यही सिचुएशन, ठंडी सिचुएशन अगला एक साल हमें यहाँ पे देखने को मिल सकती है। Least to least first quarter of 2023 I believe. And यहाँ पे क्या ऐसा पीरियड है जब हमें लगेगा कि मार्केट बॉटम कर रही है? ऑन एन एवरेज जब सो मार्केट जो है वो सेंटिमेंट पे चलती है बेसिकली, एंड ये मार्केट जो है वो एंटिसिपेशन पे चलती है। तो जब मार्केट ऐसा फील करेगी कि हमने अब सारा का सारा जो हाई इंटरेस्ट रेट्स और ये सारी चीज़ों का जितना नेगेटिव पार्ट है, सॉरी फ़ोन आ गया, ये सारी चीज़ों का जितना नेगेटिव पार्ट है वो जब मार्केट प्राइस में फैक्टर इन कर देगी, that is going to be the bottom. And usually वो शायद बॉटम जो है वो थोड़ा पहले आए इकोनॉमिक रिकवरी के, राइट। मार्केट या रादर इकोनॉमिक रिकवरी जो है वो स्टॉक मार्केट्स को फॉलो करती है नॉर्मली, हिस्टोरिकली अगर आप देखें तो। तो ये एक इंपॉर्टेंट फैक्टर आपको ध्यान में रखना है कि अपने को बॉटम पता नहीं है और ये बॉटम ढूंढने वाला कोई भी नहीं है। मैंने पांच चीज़ों की, पांच रिसोर्सेज की लिस्ट शेयर की थी, चार किताबें और एक मेरा ब्लॉकचेन का कोर्स, बट मैं वो चार किताबों की बात करूं तो वो स्टॉक मार्केट में अप्लाई होते हैं। Number one, mastering the market cycle by Howard Marks. Howard Marks के बहुत सारे मेमोज हैं जो बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर हैं, वो मेमो भी उनके पढ़ें, वो अपनी कंपनी को देते हैं। माइंट्री नाम की capital, Mindtree Capital is one of his firms, multi billion dollars वो लोग यहाँ पे फंड्स में मैनेज करते हैं। हार्वर्ड मार्क्स की there is another one, I think what is the most important thing and they are all important things, इस नाम का बुक है एक और, वो भी अच्छा है, वो मैंने ऑडिबल में सुना है, that's great. The Dhando investor, uncommon stocks या common stocks and uncommon profits by Philip Fisher, if I am not wrong, that you should check out. Where are the customer yachts, that I just finished on Audible. ये कुछ रिसोर्सेज आप चेकआउट कर लो। Dhando investor I think is great. Indian market का देखना है तो सौरभ मुखर्जी की किताबें आप चेकआउट कर सकते हो। एंड मैं क्यों बोल रहा हूँ ये सारी चीज़ें, because ये सारा जो फेज़ है ना, इस फेज़ में लोगों को याद आता है कि यार लर्निंग पे ध्यान देना था, तब अर्निंग होती, फिर अर्निंग से इन्वेस्ट करते। तो आपको अभी टाइम मिल जाएगा मार्केट में यहाँ पे, because market में ज़्यादा कुछ हैपनिंग नहीं हो रहा है, राइट, ज़्यादा कुछ कर नहीं सकते इस केस में। तो you have time to learn, that's one. Number two, ऐसे किसी भी मार्केट के सिचुएशन में आप नोटिस करो एसआईपी वाले जिन-, एकदम जिंदा दिल खुश रहेंगे। क्यों? क्योंकि उनको फ़र्क ही नहीं पड़ता कि मार्केट क्या प्राइस पे है। मार्केट डाउन जाती है वो खुश है, अरे वाह मेरे तो स्टॉक सस्ते में खरीदे जा रहे हैं। मार्केट अप जाती है वो खुश है, अरे वाह मेरी स्टॉक्स की इन्वेस्टमेंट तो चलती जा रही है, right. So there is a big positive for those people. So आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है कि आप S I P D C A जो कर रहे हैं कर रहे हैं, स्पेशली आपका जो होल्डिंग पीरियड्स हैं they have to be very very long. अगर वो लॉन्ग होंगे, आप हिस्टोरिकली देख लो, बीस-बीस साल का पीरियड अगर पकड़ लो, बहुत ही रेयरली से लेके ऑलमोस्ट कभी नहीं ऐसा हुआ है कि आपने बीस साल कोई स्टॉक होल्ड किया एंड आप लॉस में हो।
right. Now number two, individual stocks की बात नहीं कर रहा हूँ। इंडिविजुअल स्टॉक्स में आपने नोटिस किया होगा रेयरली डिस्कस करता हूँ because it becomes very risky. I will discuss individual stocks and fundamental analysis आने वाले टाइम में फॉर श्योर। पर फंड्स, म्यूचुअल फंड्स हो गए, चाहे वो फ्लेक्सी कैप फंड्स हो गए, चाहे वो हाइब्रिड फंड्स हो गए, सो दैट आपका एक्सपोजर जो है मेंटेन रहे, या वो इंडेक्स फंड्स हो गए, जैसे इन मेरे पेरेंट्स के केस में index funds, I feel they make the most sense, right. तो वो आपको एक्सप्लोर करना है एंड उसमें एस आई पी अप्रोच अगर आप यूज़ कर रहे हैं तो it is the best. Now अभी ये अगर मार्केट एक साल इस तरह की रहने वाली है, इवन देन जो लोग पूछ रहे हैं कि यार क्या लेट हो गया है क्या मार्केट में इन्वेस्ट करने के लिए, सोचो एक साल डेढ़ साल ये बेयर मार्केट रहता है, डेढ़ साल अगर आप एस आई पी भी करो जितना भी यू कैन अफोर्ड, क्योंकि एस आई पी पाँच सौ रुपये से भी स्टार्ट हो सकती है, राइट। लमसम में कुछ कुछ लिमिट्स होती है, लमसम में कभी कभी प्रॉब्लम आता है। तो अगर आप कोई म्यूचुअल फंड पकड़ते हो, मान लो NIFTY फिफ्टी इंडेक्स फंड पकड़ते हो और आप उसमें पाँच हज़ार रुपये पर मंथ लगाते हो for next one year, right, आपको अच्छे प्राइसेस मिलते हैं given what actually can happen. And हो सकता है मार्केट यहाँ से और गिरे, आई एम नॉट सेइंग कि मार्केट यहाँ से अप ही जाएगी, बट मैं ये कह रहा हूँ जब एस आई पी स्टार्ट करो तो नॉर्मली पाँच साल दस साल का होल्डिंग पीरियड हम अज्यूम करते हैं and that works really really well in everybody's favour. It is very difficult to time the market, so it is better कि आप अपना time in the market increase कर लो सो दैट आपका जो गेन वाला पीरियड है वो मिस ना हो। नंबर दो, अपना रिस्क मिटिगेट कर लो। अगर आपने मार्केट में टाइम मैक्सिमाइज कर लिया अपना और अपना रिस्क मिनिमाइज कर लिया तो जो रिवॉर्ड है वो छप्पड़ फाड़ के अपने आप आ जाएगा। रिवॉर्ड के पीछे भागने की आपको जरूरत नहीं पड़ेगी। ये पेनी स्टॉक है, ये क्रिप्टो का शिट कॉइन, कोई मीम कॉइन है जो हंड्रेड एक्स देगा, ये सब करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। Just minimize your risk, minimize your risk and maximize your time in the market. और ऐसे किसी भी सिचुएशन में इट बिकम्स वेरी इंपॉर्टेंट कि कैपिटल का रिटर्न इंपॉर्टेंट होता है rather than return on capital, right? Return of capital is more important और return of investment is more important than return on my investment. आ, तो आप म-, जो गलती है वो कम करोगे, वॉरेन बफे है, गलती कम करोगे if you don't lose money, right. वो हो सकता है जब आप अच्छे बेयर फेजेस में इन्वेस्ट कर रहे हो, if you don't lose money then it makes sense. And please अगर आप में से लोग जो है लेवरेज लेके मार्जिन ट्रेडिंग करने का ये सब चीज़ें सोच रहे हैं, क्रिप्टो में फ्यूचर्स की बात कर रहे हैं या इन जनरल कर रहे हैं, या आप लोन लेके कॉलेज का फी और ये सब की मार्केट बहुत डाउन है, मैं पैसा लगा देता हूँ अब तो यहाँ से अप ही जाएगी, लोन ले लो, ये कर लो, वो कर लो, कतई मत करें, आपकी लाइफ की सबसे बड़ी मिस्टेक हो सकती है। Yes, on an this note I end the video. अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक बटन पे ज़रूर मुक्का मारे गाइस, एंड सब्सक्राइब करना मत भूलें चैनल पे, बहुत सारे नए वीडियोस आने वाले हैं financial funda पे सिर्फ आपके लिए। I see you guys next time.